हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। तो जैसा कि आपको पता है कि अभी हम लोग vocab की क्लास ला रहे हैं रेगुलर बेसिस पे, तो आज उसका एपिसोड थ्री है। आपको जैसे पता है कि मैं vocab को एक Mnemonics और पिक्चर मेथड से करवा रहा हूँ ताकि आपको exam में ये चीज़ें ज़्यादा देर तक याद रहे और exam में कभी भी गलती ना हो। और सिर्फ vocab ही नहीं, आप कह सकते हैं english की बेस्ट क्लास है जिसमें आपको vocab के साथ साथ ग्रामर के भी रूल्स याद करवा रहा हूँ ताकि आपको exam में कोई भी दिक्कत ना आए, फुल ऑन फुल मार्क्स आए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना ये क्लास और जानते हैं आज के vocab में कौन सा शब्द सबसे पहले है। तो पहला वर्ड है एबॉर्टिव। एबॉर्टिव का मतलब होता है निष्फल और इसको कह सकते हैं अनसक्सेसफुल। इसका Synonyms देखें तो है फेल्ड, फर्टाइल। अगर Antonyms की बात करें तो वह है सक्सेसफुल, फ्रूटफुल। तो एबॉर्टिव मतलब निष्फल, कोई भी अगर आप प्लान बनाओ वो फेल हो जाए तो एबॉर्ट कर देते हैं उसको। कि जैसे कि अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये एक चोर है, ये प्रिजन तोड़ के भागने की कोशिश कर रहा है, लेकिन फिर से वापस ये वहीं पे पहुंच जा रहा है, तो इसका जो प्लान था वो फेल हो गया, यानी कि अबॉर्ट हो गया। तो इसके लिए तो कोई Mnemonics नहीं है, लेकिन अबॉर्ट मतलब होता है कोई भी चीज़ कैंसिल हो जाना, तो अबॉर्टिव निष्फल हो जाना, फेल हो जाना। ये आसान वर्ड है, आप इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एब्रोगेट। एब्रोगेट का मतलब होता है रद्द करना, रिपेल या एबॉलिश। Synonyms की बात करें रिवोक, कैंसिल, रेसिंड। और Antonyms की बात करें तो होगा इंट्रोड्यूस। तो हम इसको कैसे याद कर सकते हैं, इसके कुछ Mnemonics होना चाहिए ताकि हमें ये वर्ड हमेशा याद हो जाए। तो ऐसा है कि एक बच्चा था, ये एक बच्चा है चुन्नू मुन्नू कोई भी, बहुत बदमाश था, बहुत शैतानी करता था। कभी गेट खोला भाग जाता था बाहर, फिर अंदर आता था, तो अंदर बाहर अंदर बाहर गेट का करते रहता था। तो इसके पेरेंट्स गुस्सा हो गए, इससे नाराज हो गए। उसके बाद इसको कहे कि अब तुम कितना भी रो लो गेट नहीं खुलेगा, अब रो गेट नहीं खुलेगा, मतलब तुम्हारा गेट खोलने का प्रोग्राम कैंसिल हो गया, तो तुम रो भी लोगे तो गेट नहीं खुलेगा। तो ऐसे याद कर सकते हैं, अब रो गेट, यानी कि अब रोगे भी तो गेट नहीं खुलेगी, यानी कि रद्द हो गई है तुम्हारी जो डिमांड थी उसको मैंने कैंसिल कर दिया, रिवोक कर दिया। तो ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं Mnemonics के रूप में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एब्रप्टली। एब्रप्टली का मतलब होता है एकाएक, सडन और अनएक्सपेक्टेड, या एब्रप्ट चेंज हो जाता है किसी प्लान का, आप एब्रप्ट चेंज कर देते हैं। Synonyms हो गया हैस्टी, अनएंटिसिपेटेड, और Antonyms की बात कर ले तो वो हो जाएगा ग्रेजुअल और पोलाइट। जैसा कि एब्रप्टली का आप ऐसे फिगर में देख सकते हैं कि ये बंदा जा रहा था, अचानक एकाएक इसका पैर पड़ा केले के छिलके पर और ये गिर गया। ये बंदा यहाँ जा रहा था प्लैंक के ऊपर और प्लैंक अचानक टूट गया तो ये गिर गया। तो एब्रप्ट यानी कि अचानक से होता है, एब्रप्टली आप याद कर सकते हैं। अबॉर्टिव अभी किया था वो ऐसे ही कर सकते हैं, ये सिंपल वर्ड्स है तो इसके लिए कोई Mnemonics नहीं है, लेकिन एब्रप्टली आप याद कर सकते हैं, एकाएक हो जाएगा कि अब रैप्चर हो गया, अब रैप्चर हो गया। रप्चर याद कर रैप्चर, रैप्चर मतलब होता है कि कोई भी चीज़ फट जाना, तो या फट जाता है तो अचानक ही फटता है। अगर मान लीजिए कि वोल्केनो रप्चर कर जाता है तो अचानक करता है, उसमें कोई वश नहीं होता। तो अब रप्ट करके याद कर सकते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट का मतलब होता है पूर्ण, कंप्लीट। सिनोनिम्स हो जाएगा इंटायर, थॉरो, और Antonyms की बात करें तो वो हो जाएगा पार्शियल, क्वालिफाइड। अगर हम इसकी Mnemonics की बात करें तो पहले समझते हैं कहानी से कि एक बंदा है, वो सारा काम करता है, झाड़ू भी खुद लगा रहा है, कचरा भी हटा रहा है, खाना भी बना रहा है, सारे काम जितने भी अच्छे काम है वो करते हैं। अगर कोई बंदा हो जो सारे काम बहुत अच्छा करता हो तो मन करता है कि अब उसको सैल्यूट कर ले, ठीक है, यानी कि उसने सारे काम कर लिए तो अब उसको सैल्यूट कर ले, तो वैसे याद कर सकते हैं। अब मन करता है सॉल्यूट से याद कर लीजिए सैल्यूट, कि अब सैल्यूट करना है। अब किसी को सैल्यूट क्यों करोगे? क्योंकि वो बहुत अच्छा काम करना है, पूरा काम कर रहा है, अधूरा नहीं छोड़ रहा है, तो उसको हम सैल्यूट करते हैं कि भाई तुमने ये काम पूरा कर दिया, मैं तुम्हें सैल्यूट करता हूँ। तो अब सैल्यूट कर सकते हैं, ऐसे याद कर सकते हैं Mnemonics बना के तोड़ तोड़ के, तो आपके लिए इजी हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एब्सॉल्व्ड। एब्सॉल्व्ड का मतलब होता है दोष मुक्त, पार्डन, जिसको क्षमा दे दिया जाए। Synonyms हो गया एक्सोनरेट, फॉरगिव। Antonyms की बात कर ले तो वो हो जाएगा ब्लेम, कंडेम, पनिश। तो कोर्ट जो होता है वो एब्जॉर्ब कर देता है, अगर कोई गिल्टी नहीं होगा तो उसको एब्जॉर्ब कर देगा। तो ऐसे कर सकते हैं कि कोई मैटर था, अब वो मैटर पूरा पूरा सॉल्व हो गया, तो तुम पे कोई कन्विक्ट नहीं हुआ, तुम दोष मुक्त हो गए, तुम कन्विक्ट साबित नहीं हुए, दोष मुक्त हो गए। कोई बंदा किसी विवाद में फंस गया, विवाद सॉल्व नहीं हो रहा था, तब तक हम उसे दोषी मान रहे थे या चोरी करने के लिए गया था, लेकिन उसके पास कोई सबूत नहीं था कि वो अपने आप को प्रूव कर सके कि मैंने चोरी नहीं की है, लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि उसके प्रॉब्लम सॉल्व हो गए, तो वो बता दिया कि नहीं मैं ये ऐसे चोरी करने के लिए नहीं था। तो अब जो था मैटर सॉल्व हो गया, मतलब कि तुम दोष मुक्त हो गए, अब जा सकते हो, अब सॉल्व। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेक्शन आ गया। तो इसमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आज है एक्सेलरेट। एक्सेलरेट का मतलब होता है गति बढ़ाना, टू इंक्रीज द स्पीड। अगर हम इंडिया की बात कर ले तो इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो एक्सेलरेशन मोड में चल रही है, बहुत ज़्यादा है, और गवर्नमेंट को चाहिए कि इस पर कंट्रोल करे। तो ऐसा कर सकते हैं इंडिया की पॉपुलेशन या फिर इंडियन रेल ले लीजिए, यहाँ पे भीड़ बढ़ जाती है जब फेस्टिव सीजन हो, खासकर अगर बिहार के तरफ आप आ रहे हो दिल्ली से छठ पूजा के समय, तो बहुत भीड़ होती है ट्रेन में, तो गति बढ़ जाती है उसकी आने जाने की लोगों की। तो चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा एकम्प्लाइस। एकम्प्लाइस का मतलब होता है सह अपराधी, जो आपके बुरे काम में आपका साथ दे। A person who helps another to commit a crime और to do something morally wrong, a partner in crime. ऐसा पार्टनर जो आपको क्राइम में मदद करे, एकम्प्लाइस।
ऐसा कर सकते हैं, एक कंपनी कंपनी बना के हम लोग गलत काम कर रहे हैं तो एक कंप्लाइज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू कंपनी रूल। हमारा जो चीज़ था वो गलत था तो हम दोनों साथ में क्या है, सह अपराधी। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अकाउंटेंट। अकाउंटेंट को कहते हैं मुनीम। अकाउंटेंट कौन कौन पर्सन होता है? A person whose profession is to keep accounts, जो अकाउंट्स की देखभाल करता है उसी को हम अकाउंटेंट कहते हैं। और पहले के ज़माने में उसे मुनीम ही कहते थे, अभी भी उसका हिंदी मीनिंग मुनीम ही है। नेक्स्ट है एकॉस्टिक्स। एकॉस्टिक्स ध्वनि विज्ञान। एकॉस्टिक होता है स्टडी ऑफ साउंड। जो भी गिटार गिटार है, गिटार, सितार, फ्लूट, सबके जो साउंड होते हैं, ध्वनि का जो स्टडी करता है उसी को एकॉस्टिक्स कहते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा एक्यूट। एक्यूट मतलब होता है बरी करना। To decide and state officially in court that somebody is not guilty of a crime. Okay, अगर इसके हम Synonyms की बात करें तो वो होगा एक्सोनरेट, नॉट गिल्टी, विंडिकेट। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेस का सेक्शन आ गया। तो इसमें आज का इडियम है a bull in china shop. इसका हिंदी मीनिंग हो गया शीश महल में बंदर या अनारी व्यक्ति। ये इसके हिंदी में है इडियम्स का मतलब। An extremely awkward clumsy person. अब ऐसा मान लीजिए कि चाइना शॉप है जिसमें चीनी मिट्टी के सारे सामान है, उसमें अगर बुल आ गया तो क्या होगा? बुल को देख के लोग इधर उधर भागेंगे, हड़कंप मचाएंगे, तो सारी चीज़ें टूट जाएगी, मतलब खराब हो जाएगा, क्योंकि उसे पता ही नहीं होगा कि वो चीनी मिट्टी का सामान उसको नाजुक हाथों से उठाना है या कैसे रखना है। वो तो बुल है, उसे कुछ जानकारी होगी नहीं, तो वो तोड़ फोड़ करेगा। तो वही है कि शीश महल में बंदर आएगा तो क्या करेगा, उत्पात ही मचाएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट है अ बर्निंग क्वेश्चन, महत्वपूर्ण प्रश्न, एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर क्वेश्चन कोई बर्न हो रहा है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट ही होगा। जैसे vocab english के लिए बर्निंग क्वेश्चन ही है, क्योंकि vocab सबका दर्द होता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ केक वॉक। केक वॉक अत्यंत सरल, something very easy and easy achievement, extremely easy, जो एकदम सरल कार्य हो। केक वॉक देख रहे हैं, केक को वॉक कर रहा है एकदम आसानी से। केक एकदम फिसलता हुआ होता है, उसको कहीं पे रख दो तो उसके क्रीम फिसल जाते हैं, अगर फर्श पे रख दो तो उस पर चलना मतलब कि आपको चलने के लिए कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, उस पर पैर रखिएगा आप खुद फिसल जाइएगा, तो आपको कोई मेहनत नहीं करना पड़ेगा, एकदम ईजी टास्क हो जाएगा। तो ऐसे कर सकते हैं, अगर केक गिरा हुआ है तो हमको उस पर चलना नहीं पड़ता, हम फिसल जाते हैं, एकदम इतना ईजी होता है हमारे लिए चलना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है ए कैन ऑफ वर्म्स, जिसका मतलब होता है जटिल परिस्थिति, अ कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन और प्रॉब्लम। तो अब इसको कैसे याद कर सकते हैं, ये बंदा है, इसकी गर्लफ्रेंड ने इसका फ़ोन चेक कर लिया। अब फ़ोन चेक किया तो इस पे और भी किसी लड़की का नंबर हो, किसी का भी नंबर हो, तो उसके लिए तो ये जटिल परिस्थिति होगी बेचारे के लिए कि एक कैन ऑफ वर्म्स था जो उसके हाथ लग गया। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं।
नेक्स्ट है एक कैरोट एंड स्टिक अप्रोच, साम दाम दंड भेद, reward and punishment that influence someone's behaviour. तो कैरोट एंड स्टिक अप्रोच ऐसे देख सकते हैं कि ये स्टिक में एक कैरोट बांध दिया बंदे ने और ये घोड़े को दिखा रहा है कि तुम लो इसको खाओ, लेकिन घोड़ा जब भी आगे बढ़ जा रहा है कैरोट उसके और आगे जा रहा है, तो मतलब कि ये उसको साम दंड भेद से इसको आगे चलाने की कोशिश कर रहा है। अगर ये हठी हो कि यहाँ से नहीं चलना है तो ये तरीका है। तो आप ऐसे इमेज को याद रख सकते हैं कैरोट एंड स्टिक अप्रोच, तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे भी पनिशमेंट दो या इन्फ्लुएंस करो लेकिन अपना काम निकलवाना। अब आगे बात पेंडोरा बॉक्स की, तो पेंडोरा बॉक्स में देखते हैं कि क्या है आज हमारे पेंडोरा बॉक्स में। जैसा आपको पता है कि पेंडोरा बॉक्स में हमें ग्रामर के रूल्स की बात करते हैं, गोल्डन रूल्स की। तो 100 गोल्डन रूल्स होते हैं english grammar के, जिसमें एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट में हेल्प मिले, ऐसे ऐसे रूल्स को हम पढ़ेंगे, 100 रूल्स को। तो आज थर्ड रूल है और अभी चल रहा है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का। तो रूल कह रहा है कि अगर सिंगुलर सब्जेक्ट हो, सिंगुलर सब्जेक्ट ईच और एवरी वर्ब से प्रीसीड हो तो हम हमेशा वर्ब को सिंगुलर ही लगाएंगे। और कोई भी सब्जेक्ट हो सिंगुलर सब्जेक्ट जो कि प्रीसीड कर रहा हो ईच और एवरी, मतलब किसी भी सिंगुलर सब्जेक्ट के पहले ईच या एवरी लगा हो तो उसका जो वर्ब होगा हमेशा सिंगुलर ही होगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं every boy and every girl were ready लिखा है तो वेयर गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एवरी लगा है, हमें फर्क नहीं पड़ता कि एंड लगा है, हमने पढ़ा था कि एंड लगा होगा तो प्लूरल होगा, लेकिन अगर एवरी लग गया तो उस कंडीशन में यहाँ पे सिंगुलर होगा, तो करेक्ट हो जाएगा every boy and every girl was ready. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर सेशन आ गया। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन होंगे जिसके लिए आपको 10 सेकेंड मिलेंगे और आपको उसको आंसर करना होगा उस 10 सेकेंड में। तो चलिए आपका टाइम स्टार्ट होता है अब 10 सेकेंड। Antonyms पूछा है फर्टाइल का और चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन है फेकंड, सेकेंड है rich, third barren, four wet. और आप इसको मदद ले सकते हैं इस सेंटेंस से, इसमें भी वो वर्ड्स हैं। तो चलिए आपका टाइम अप हो गया। तो मैं बता दूं कि फर्टाइल का जो सही आंसर होगा, Antonyms पूछा है तो वो होगा बैरन। फर्टाइल मतलब क्या होता है, कोई भी चीज फर्टाइल क्या है मतलब प्रोडक्टिव है, उपजाऊ है। फर्टाइल का मतलब होता है उपजाऊ, जो भी चीज उपजाऊ हो, फर्टाइल उपजाऊ, प्रोडक्टिव भी बोल सकते हैं, प्रोडक्टिव, और क्या बोल सकते हैं, प्रोलिफिक भी बोल सकते हैं, प्रोलिफिक, ये भी इसके सिनोनिम्स हैं। और क्या फ्रूटफुल भी बोल सकते हैं। फेकंड, फेकंड भी इसका सिनोनिम्स ही है। रिच मतलब होता है जो भी प्रचुर मात्रा में हो, रिच हो, तो ये भी एक तरह से सिनोनिम्स हो गया। बैरन हो गया बंजर।
बैरन हो गया बंजर। और बैरन का सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स हो जाएगा एरिड, एम्प्टी, एम्प्टी भी इसका सिनोनिम्स है। और एक और सिनोनिम्स की बात करें तो डेसोलेट हो जाएगा, डेसोलेट, इसका भी मतलब यही होता है बैरन बंजर। वेट मतलब गीला, आप सबको पता ही है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत आगे बढ़ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि हमें सिनोनिम्स बताना है ट्रांजिएंट का। आपको, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, आंसर कीजिए कमेंट में जल्दी जल्दी, देखता हूँ कौन पहले करता है। तो ऑप्शन वन है ट्रांसफॉर्म, सेकेंड है टेम्पररी, थर्ड है ट्रांसमिट, फोर्थ है ट्रैप। तो ट्रांजिएंट का सिनोनिम्स होगा कौन सा होगा? टेम्पररी। आप लोगों ने अभी तक आंसर कर दिया होगा। ट्रांजिएंट मतलब होता है क्षण भंगुर, जो क्षण में ही चला जाए। तो अगर इसकी हम बात करें सिनोनिम्स एक तो टेम्पररी है, और सिनोनिम्स की बात करें तो इफेमरल होता है, इफेमरल, इफेमरल भी होता है इसके सिनोनिम्स। और एक और सिनोनिम्स होते हैं फ्लीटिंग, फ्लीटिंग, फ्लीटिंग भी इसके सिनोनिम्स है। ट्रांसफॉर्म होता है रूपांतरण, ट्रांसफॉर्म होना यानी कन्वर्ट, रूपांतरण कहते हैं इसको, कन्वर्ट करना, या इसको कह सकते हैं ट्रांसफिगर, ट्रांसफिगर भी होता है मतलब इसका। और टेम्प्रोरी तो सिनोनिम्स ही है ट्रांजिएंट का। ट्रांसमिट होता है, इसको दो तरह से होता है, एक तो होता है संक्रमित करना भी होता है और एक ब्रॉडकास्ट। तो इसके लिए लिख सकते हैं ब्रॉडकास्ट भी लिख सकते हैं इसका सिनोनिम्स, जो टीवी में होते हैं ना सिग्नल ट्रांसमिट, तो उसको भी कर सकते हैं ब्रॉडकास्ट, कन्वे, कन्वे भी हो जाएंगे इसके सिनोनिम्स। और सिनोनिम्स की बात करें तो इम्पार्ट भी हो जाएगा, इम्पार्ट, इम्पार्ट भी इसका सिनोनिम्स। ट्रैप होता है जाल, ट्रैप होता है जाल, जाला लिखा गया, जाल होगा, जाल होता है इसका मतलब। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है select the most appropriate antonyms of the given word. इस वर्ड का Antonyms पता करना है हमें। देख ले, कोई नहीं, ये क्वेश्चन एक रह गया था। Antonyms बताना है हमें कैजुअल का, सॉरी एक क्वेश्चन एक स्किप हो गया था। तो इसका हमें Antonyms बताना है, आपको मिलेंगे दस सेकेंड। चलिए फटाफट आंसर कीजिए, कैजुअल का क्या होगा। चलिए आपका टाइम अप हो गया। तो मैं बता दूं कि कैजुअल्स का Antonyms पूछा है तो वो हो जाएगा फॉर्मल। आप लोगों ने अभी तक तो दे ही दिया होगा। कैजुअल क्या होता है? अनौपचारिक, इसको बोल सकते हैं इनफॉर्मल। कैजुअल को बोल सकते हैं इनफॉर्मल, अनौपचारिक होता है इनफॉर्मल बोल सकते हैं या फिर फ्रेंडली बोल सकते हैं, ये इसके सिनोनिम्स हैं। स्पिरिचुअल होता है क्या? आध्यात्मिक, होली इसको बोल सकते हैं, होली आध्यात्मिक होता है। पर्सनल हो गया व्यक्तिगत, व्यक्तिगत हो जाता है। फॉर्मल तो इसके एंटोनिम्स हैं कैजुअल के, औपचारिक हो जाएगा, कैजुअल का मतलब होता है अनौपचारिक, तो फॉर्मल औपचारिक। ट्रेडिशनल हो गया हमारा रेगुलर कॉमन, जो भी हमारा ट्रेडिशन में चल रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है एंटोनिम्स ऑफ कंसीट, इसके लिए आपको मिलेंगे 10 सेकेंड। ऑप्शन ए है concealment, B reveal, C modesty, D hidden. तो चलिए फटाफट इसका आंसर दीजिए, आप लोगों ने अभी तक तो दे ही दिया होगा। चलिए इसी के साथ आपका टाइम अप हो गया, तो मैं आंसर बता दूं, इसका आंसर होगा मॉडेस्टी। कंसीट मतलब होता है घमंड, कंसीट का हिंदी होता है घमंड। अगर इसके हम सिनोनिम्स की बात कर ले तो वो हो जाएगा वैनिटी, और सिनोनिम्स हो जाएगा प्राइड। एक और सिनोनिम्स की बात कर ले तो ईगोटिज्म हो जाता है। और कंसीलमेंट मतलब होता है छिपाना, कोई भी चीज़ कंसील करना मतलब छिपाना, इसको कह सकते हैं कवर, हाइड। हिडन भी इसका ही सिनोनिम्स हो गया एक तरह से। तो रिवेल होता है डिस्क्लोज करना, कोई भी चीज़ रिवेल करना यानी कि डिस्क्लोज करना, डिस्क्लोज, या फिर आप इसको कह सकते हैं let out, let out, let out भी कह सकते हैं, हिडन छिपा हुआ आपको पता ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा next question one word substitution है, इसका बताना है, आपको मिलेंगे 10 सेकेंड। फीलिंग और showing extreme tiredness, option first है वाइटलाइज, सेकेंड है नर्वस, थर्ड है वियरी, फोर्थ है ड्रॉजी। अभी तक तो आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा, आप लोगों ने आसानी से आंसर कर दिया होगा, ये तो इजी है। तो इसकी बात कर ले तो होगा वियरी। और वाइटलाइज का मतलब हो जाता है कि गिव स्ट्रेंथ एंड एनर्जी, सक्रिय करना। नर्वस आपको पता ही, भयभीत, वरीड, अफ्रेड। ड्रॉजी मतलब होता है लेजी, सुस्त। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ईडियम है बैग एंड बैगेज। चलिए आपको इसके लिए 10 सेकेंड मिलेंगे। ऑप्शन फर्स्ट है विथ वर्डेड, सेकेंड है विदाउट एनी एम, थर्ड है विदाउट हैप्पीनेस और फोर्थ है with all of one's possessions. तो चलिए इसका टाइम अप हो गया। तो इस ईडियम का सही मतलब है with all of one's possession. आप लोगों ने अभी तक तो आंसर कर ही दिया होगा क्योंकि ये इजी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी ईडियम्स का है, हमें इस ईडियम का मतलब बताना है in cold blood. Option first है इन कोल्ड वेदर, सेकेंड है डेलिबरेटली, थर्ड है व्हेन ब्लड वाज कोल्ड और फोर्थ है रिग्रेटफुली। तो चलिए टाइम अप हो गया, आप लोगों ने इसका आंसर कर ही दिया होगा। तो ये आसानी इसका आंसर होगा डेलिबरेटली, जानबूझकर उसने उसका मर्डर कर दिया इन कोल्ड ब्लड या डेलिबरेटली यानी कि जानबूझकर उसका मर्डर कर दिया।
तो चलिए आज के क्लास में बस इतना ही था। आपको क्लास कैसा लगा कमेंट में बताएं, और आपका स्कोर क्या रहा इन सात क्वेश्चन में से, आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए और कितने सही हुए, कमेंट में बताना ना भूलें। अगर वीडियो लाइक अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और जुड़े रहे हमारे चैनल पे डेली ऐसे क्लास के लिए, vocab कंप्लीट सेशन के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। थैंक यू, जय हिंद।